Hello everyone, welcome to my channel. मैं Ankita Awasthi. इस वीडियो में आपको delhi university से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताने वाली हूँ। जैसा कि आप लोगों ने कमेंट किया था, मैसेज भी किया था कि जो पीजी रिजल्ट है उसके बारे में कुछ आप अपडेट दे दीजिए और जो यूजी का एडमिशन प्रोसीजर है वो कैसे होगा, कौन सी लिस्ट अभी आई है और कौन सी लिस्ट नहीं आई है, इन सब के बारे में इस वीडियो में आपको बताया है। तो आप लोग पूरा वीडियो देखिएगा जिससे कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो पाए। ठीक है, अगर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न लगती है उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, वहाँ पर आपको रिप्लाई कर दूँगी। और अगर आपको स्टडी से रिलेटेड ऐसे कुछ पूछना है या फिर कुछ भी जानना है डीयू से रिलेटेड या एलयू से रिलेटेड या फिर जो भी अभी रिजल्ट नहीं आया, जैसे कि बीएचयू है, बीबीएयू है, डीयू है, जेएनयू है, इन सब के बारे में आपको अगर पूछना है तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज पे वो मैसेज कर सकते हैं। आपको इंस्टाग्राम पेज जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया जाएगा, वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं। आपको वहाँ पे जो भी प्रॉब्लम है आप वहाँ पे पूछ सकते हैं। ठीक है, स्टडी से रिलेटेड आप कुछ भी पूछना है तो वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, तो फिलहाल तो इस वीडियो में मैंने आपको जो पीजी रिजल्ट की जो नई अपडेट है उसके बारे में बताया है और जो यूजी के जो लिस्ट है, कौन सी लिस्ट अभी तक आई है, इन सब के बारे में मैंने बताया है। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ पे आपको पता ही है कि गूगल खोलना है। यहाँ पे देखिए जो डीयू की हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है, तो सबसे पहले हम डीयू की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे। ये रही ऑफिशियल वेबसाइट, तो इस पर क्लिक करेंगे। जस्ट अ सेकेंड। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के बाद आपको और कहीं जाना ही नहीं है। बेसिकली यहाँ पर ही ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर लिख के ही आ रहा है साफ साफ, यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये देखिए लिखा हुआ है, जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, ये लिखा हुआ है click here for admission 2021। Clear है, तो आप इस पर क्लिक करिएगा। और नीचे भी जो हमारा टाइटल बन के आ रहा है उसमें भी जो भी हमारी नई अपडेट्स अभी हो रखी हैं उन सब के बारे में दिया गया है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है स्पेशल कट ऑफ लिस्ट दी गई है सन 2021 से 22 की, और आंसर की चैलेंज जो दिया गया है, जो आंसर की आई है उसका चैलेंज, चैलेंज का मतलब काफ़ी लोगों को समझ नहीं आया है। काफ़ी लोग मैसेज कर रहे थे कि मैम ये चैलेंज चैलेंज जो है इसका मतलब क्या है, है ना। मैंने पहले भी बता रखा है, जो मैंने एलयू का वीडियो बनाया था, सॉरी जेएनयू का जो वीडियो मैंने बनाया बनाया था, तो उस पर भी मैं उसमें मैं आपको मैंने बताया था कि आंसर शीट जो चैलेंज वाली है उसमें क्या होता है, चैलेंज का मतलब आप चैलेंज लगा सकते हैं अगर उनका आंसर गलत है और आपने सही किया, उनका अगर आंसर जो भी है वो आंसर शीट देते हैं, उन उनका अगर आंसर गलत है तो आप उसमें पैसों का चैलेंज लगा सकते हैं। क्लियर है। बस वैसे ही चैलेंज मतलब एक चैलेंज लगाना, आप पैसों की बेट लगा सकते हैं अगर आपका जो आंसर है वो हंड्रेड परसेंट श्योर है आप उस आंसर के लिए। ठीक है, तो वो है आंसर की चैलेंज। ठीक है, और जो उसकी ऑफिशियल आंसर की है वो भी जल्दी आ जाएगी। अब अब मुझे अभी आंसर के बारे के, के बारे में क्लियरली नहीं पता है, फ़िलहाल ये है कि आंसर की चैलेंज जो है ये आ चुका है। अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मैंने जैसा कि बता रखा है। जस्ट अ सेकेंड, अब देखिए यहाँ पे क्या है, स्पेशल कट ऑफ जाननी है, ओके। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है schedule for UG merit based admission procedure, जो हमारा सन 2021 से 22 के बीच में है, और यहाँ पे जो भी हमारे एडमिशन्स होने हैं उन सब के बारे में दिया गया है। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, सबसे पहले देखेंगे special cut off list of 2021 to 2022, ठीक है। इस पर हमने क्लिक किया। उसके बाद यहाँ पे देखिए स्टेप बाय स्टेप आपको सब कुछ दिया होगा। फर्स्ट कट ऑफ भी आ चुकी है, सेकंड कट ऑफ भी आ चुकी है, थर्ड कट ऑफ भी आ चुकी है। जो भी हमारी फोर्थ कट ऑफ है अभी नहीं आई है, जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे। देखिए थर्ड कट ऑफ कब आई थी, थर्ड कट ऑफ आई थी हमारी एटीन्थ अक्टूबर को आई थी, और ये इसका प्रोसीजर कब तक था यहाँ पे देख लीजिए। आपको जो भी हमारे सब्जेक्ट्स दिए गए हैं यहाँ पर दिए गए हैं। आपको देखिए यहाँ पे मैंने शो कर दिया है, आपको कैसे देखना है ये चीज़ तो आप खुद ही देख सकते हैं क्रोम से। तो यहाँ पे ये सारा प्रोसीजर दिया गया है। अब जो भी हमारा फोर्थ कट ऑफ है वो थर्टी अक्टूबर जो डेट बताई गई है वो थर्टी अक्टूबर को बताई गई है कि फोर्थ जो कट ऑफ है वो थर्टी अक्टूबर को आएगी, और इसकी जो टाइमिंग है वो ये दी गई है। तो आप इसको भी ध्यान में रखेंगे क्योंकि एक टाइम अगर फिर ख़त्म हो जाता है तो फिर आपको आगे प्रॉब्लम होती है, क्योंकि काफ़ी बच्चों को एल यू जो लखनऊ यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जो भी हमारे स्टूडेंट हैं जिनको एडमिशन लेना था तो उसमें भी काफ़ी प्रॉब्लम हुई है, जिन्होंने चॉइस फिलिंग नहीं की, जिन्होंने अपने डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड नहीं किए हैं, अपडेट नहीं किए हैं, तो इसकी वजह से उसमें ऑप्शन भी कई लोगों में चले गए हैं। सो, आपको जो भी टाइमिंग दी जाती है उसी टाइम में आपको एडमिशन करना है, क्योंकि बहुत ही रेयर होता है कि आगे डेट बढ़ जाए, ठीक है। कभी-कभी होता है आगे डेट नहीं बढ़ती है तो फिर आपको एडमिशन के लिए प्रॉब्लम हो सकती है। क्लियर है। जो फिफ्थ लिस्ट है, फिफ्थ कट ऑफ लिस्ट अभी वो भी नहीं आई है, उसकी डेट बताई गई है आठ नवंबर को आएगा, एट ऑफ एट्थ नवंबर को आपकी जो फिफ्थ लिस्ट है वो आएगी। तो फिलहाल जो अभी हमारी लिस्ट है वो आएंगी पूरी टोटल फाइव, ठीक है। स्पेशल ड्राइव है, इसको भी आप देख सकते हैं, ये है थर्टीन, फोर्टीन और फिफ्टीन, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने आपको बताना ज़रूरी समझा इसलिए क्योंकि कई बच्चों के ये मैसेजेस आ रहे थे क्योंकि उनको पता ही नहीं था कि अभी लिस्ट कौन सी आई है, ठीक। अच्छा, आपको लिस्ट क्लियरली आपको सबसे ईजी तरीका बता दूं तो यहाँ पे आप सर्च करेंगे सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे सर्च करेंगे तो देखिए यहाँ पे इधर साइड में जो लिख के आता है रिजल्ट्स, ठीक है, तो यहाँ पे सारा सब कुछ आ जाएगा। डीयू का जो भी हमारा न्यू अपडेट रहता है वो यहाँ पे आ जाता है, ठीक है। देखिए जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ, ये देखिए जो थर्ड लिस्ट अभी आई थी, third cut off merit list जो आई थी उसका देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन दिया हुआ है, ठीक है। तो आपको कहीं कुछ जा करके नहीं देखना है, आपको B B A U, D U, J N U और जो बी एच यू, ये जो चार हमारे यूनिवर्सिटीज़ हैं इन सब का जो भी रिजल्ट है वो यहाँ पर ज़रूर से शो हो जाएगा, ठीक है। तो आपको रोज़ रोज़ क्या करना है, रोज़ रोज़ आपको सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम खोल के देखना है आपका रिजल्ट आया है या नहीं आया है, ठीक है। तो यहाँ से आपको लिस्ट पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप लिस्ट पे पहुँच जाएंगे और यहाँ पे आप अपना नाम देख सकते हैं कि आपका नाम है लिस्ट में या नहीं है, ठीक है। यहाँ से आपको लिस्ट जो है वो मिल जाएगी।
जस्ट अ सेकेंड, हाँ जी, ये देखिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये थर्ड लिस्ट आपकी डाउनलोड हो जाएगी, यहाँ पे सेकंड लिस्ट डाउनलोड हो जाएगी और यहाँ पे फर्स्ट लिस्ट डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है, तो इसके लिए आप बिल्कुल भी परेशान नहीं होइएगा, ये सारा प्रोसीजर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं, बैक जाते हैं, अभी हम अपने मेन पेज पे जाते हैं। तो फिलहाल तो आपको यहाँ पे समझ आ गया ना। अभी देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है schedule for UG merit based admission. अब इसके लिए शेड्यूल आपको देखना है तो यहाँ पे क्लिक कर लीजिए, आपका जो भी शेड्यूल है यहाँ पे बता दिया जाएगा कि कब क्या आपका एडमिशन हो सकता है और कब कट ऑफ आई है, कब आगे वाली आएगी। जैसा अभी मैंने आपको फिफ्थ तक की तो बता ही दिया है। एक मिनट, देखिए सेकेंड कट ऑफ आ चुकी है, स्पेशल कट ऑफ ट्वेंटी अक्टूबर को आ चुकी है। फिर है 28 को स्पेशल कट ऑफ की डेट दी गई है, फिर थर्टी है, थर्टी को दिया गया है, ट्वेंटी नाइन को। तो मतलब आपको बेसिकली ये है कि यूजी वालों को अभी अपडेट रहना है, क्योंकि यूजी वालों का अभी जो एडमिशन प्रोसीजर है वो बेसिकली चल रहा है। अभी पीजी का तो हमारा रिजल्ट ही नहीं आया है, तो उसकी भी अभी मैं नोटिस आपको बता दे रही हूँ। सो, यहाँ पर जो भी आपको प्रॉब्लम है यहाँ पे आप देख सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पर बता दी जाएंगी कि आपको कब एडमिशन प्रोसीजर करना है, कब एडमिशन लेना है, कब फ़ी जो है वो आप लेटली सबमिट कर सकते हैं, लास्ट डेट क्या है, सब के बारे में। ठीक है, अगर आपको नहीं समझ आता है ना तो ब्राउचर होता है, तो आप ब्राउचर को भी डाउनलोड कर लेंगे ना तो उससे बहुत हेल्प मिल जाती है। ठीक है, यहाँ पर आप जो शेड्यूल है वो देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं किसके बारे में, पीजी रिजल्ट के बारे में। जैसा कि आपको पीजी, एक मिनट, यहाँ पे आप पीजी एडमिशन पोर्टल पे चले जाइए। यहाँ पे पीजी एडमिशन पोर्टल पे जाने के बाद जब यहाँ पे डालेंगे आप रजिस्टर्ड अपना ईमेल आईडी या फिर जो भी आपका आ, वो रहेगा पासवर्ड और ईमेल, यहाँ पे एक मिनट मैं अभी आपको शो कर करके दिखा रही हूँ क्या ऑप्शन आएगा। सो, देखिए अभी वहाँ पे ईमेल और पासवर्ड मैंने डाला है, जो मैंने पीजी एडमिशन पोर्टल खोला था, ये उसकी बात कर रही हूँ। तो यहाँ पे कुछ ऐसा ऑप्शन बन के आ जा रहा है, check your eligibility, important information and download bulletin of information. इसको आप डाउनलोड कर लेंगे, इसमें भी आपको एडमिशन प्रोसीजर के बारे में पता चल जाएगा, जो भी इन्फॉर्मेशन है वो कब आएगी, क्या आएगी, इन सब के बारे में। तो देखिए यहाँ पे भी ज़ीरो, सब कुछ ज़ीरो ज़ीरो लिखा हुआ है, मतलब कि अभी रिजल्ट इसका नहीं आया है। यहाँ पे लिखा you can track your application here, तो मतलब जो भी आपने एप्लीकेशन फिल किया है, जो भी आपने पिछले उसमें फॉर्म फिल किया है, उन सब के बारे में डिटेल लिख के आ जाएगी। ठीक है, तो अभी डीयू के बारे में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अभी फ़िलहाल जो पीजी है उसका रिजल्ट नहीं आया है और इसकी जो डेट दी गई है, इसकी डेट दी गई है थर्टीथ ऑफ अक्टूबर। ठीक है, थर्टी अक्टूबर तक की डेट दी गई है कि थर्टी अक्टूबर तक की आपका जो पीजी का हमारा रिजल्ट है वो आने के चांसेस हैं। और जो वो क्लिप मैंने पढ़ी थी, वो क्लिप मुझे पता नहीं कहाँ मैंने पढ़ी थी, वो क्लिप अगर मिलती है तो मैं आपको शेयर कर दूंगी।
इसी पे आपको अपलोड कर दूंगी, जो यूट्यूब अपडेट रहती है उसमें मैं अपडेट कर दूंगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। तो जो भी आपको और भी क्वेश्चन अगर आपके हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। फ़िलहाल अभी तो पीजी का एडमिशन जो है, पीजी का जो रिजल्ट है वो नहीं आया है और उसका चांसेस है थर्टी या फिर स्टार्टिंग नवंबर में आ जाएगा, क्योंकि जो डेट थी उसमें कुछ एट्थ ऑफ नवंबर तक का लिखा हुआ था, मुझे बेसिकली ऐसे याद नहीं है। हाँ, ला, लास्ट अक्टूबर एंड स्टार्टिंग नवंबर में आपका जो पीजी का रिजल्ट है वो आ सकता है, ठीक है। और भी अगर यूनिवर्सिटी के बारे में आपको जानना है तो यहाँ पे आपको ऑब्वियस सी चीज़ें आपको पता ही होगा, यहाँ पे आप रिजल्ट के बारे में जान सकते हैं, जो भी एनुअल वगैरह रिजल्ट हुए हैं, जो एनुअल एग्जाम हुए हैं और जो भी सेमेस्टर हुए हैं, इन सब के बारे में, ठीक है। सो चलिए अपना ध्यान रखिएगा और हम फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। और भी आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। और हमारा चैनल नया है और आपको अगर टेट सी टेट इन सब की प्रिपरेशन करनी है या फिर कोई कर रहा हो तो जो हमारा बीइंग टीचर नाम है मैं आपको शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बीइंग टीचर का एक चैनल है बीइंग टीचर क्लासेस, तो उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि उस पर जो क्लासेस हैं वो अपडेट आपको क्लासेस मिलती रहेंगी। और एक बीइंग टीचर नाम से जो चैनल है हमारा उस पर सारी टीचिंग की इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है, तो आप लोग उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर है? सो चलिए हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.